अभी कुछ ही दिनों पहले हम लोगों को कोरोना वायरस के पैंडेमिक से गुजरना पड़ा था, जिसमें लाखों लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। ये एक डेडली वायरस था जो आज के समय में भले ही इसे एक कॉमन इन्फेक्शन मानकर इसको डिसमिस, इसको इग्नोर कर दिया जा रहा है, पर उस टाइम ये एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक वायरस था। लेकिन अभी एक लेटेस्ट वायरस केरल और नॉर्थ अफ्रीका रीजन में स्प्रेड हो रहा है और उसने यहाँ तक कि कुछ लोगों की जान भी ले ली है। ये जो वायरस है वो बेसिकली चमगादड़ यानी कि जो बैट्स होते हैं उनसे फैलता है। ये जो बैट्स की जो पूप होती है वो, या उनके जो लार है या उनके जो पेशाब है, अगर वो पानी या फिर किसी फल को खाकर वो छोड़ दे और वो चीजें ह्यूमंस के कांटेक्ट में आ जाए तो ये ह्यूमंस को भी इन्फेक्ट कर सकता है। और अगर इसका सही टाइम पे ट्रीटमेंट नहीं किया गया तो ये पर्सन का एक रीजन बन जाता है उनके डेथ का। आइए जानते हैं ये कौन सा वायरस है और इस वायरस को क्यों बहुत ज्यादा खतरनाक माना जाता है। इस वायरस को nipah virus के नाम से जाना जाता है और ये एक जूनोटिक डिजीज है, यानी कि ये जिसकी जो इन्फेक्शन होता है वो बेसिकली एनिमल्स के थ्रू ह्यूमंस को कंटामिनेटेड फूड्स या उसी प्रकार के चीजों के द्वारा ह्यूमंस पर आती है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार अगर कोई Nipah से इन्फेक्टेड ह्यूमंस के क्लोज कॉन्टेक्ट में आ रहे हैं तो उन्हें भी ये जो संक्रमण है Nipah का वो भी हो सकता है। यूनाइटेड स्टेट्स के सेंटर ऑफ डिजीज के अकॉर्डिंग जब ये इन्फेक्शन होता है तो शुरुआती लक्षण होते हैं फीवर, हेडेक, कॉफ होता है, सोर थ्रोट होता है, सांस लेने में मुश्किल होती है और उल्टियां, ये प्रकार की जो सिम्टम्स है वो दिखते हैं। लेकिन जो सीरियस केसेस होते हैं उसमें चक्कर, बेहोशी और दिमाग में सूजन आ जाती है, जिसकी वजह से बार बार पेशेंट को झटके आने लगते हैं। ये अगर और बढ़ जाता है तो इन्फेक्टेड पर्सन वो कोमा में चला जाता है और इवेंचुअली उसकी डेथ भी हो सकती है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होता है कि ये आउट ऑफ ब्लू अचानक से वायरस कहाँ से आ गया और कैसे हमारी कंट्री में पहुंचा। तो इस वायरस की जो शुरुआत है वो ट्रेस किया जाता है 90 के दशकों पे, जहां सबसे पहले जो वायरस है 1998 में मलेशिया में इसका पहला मरीज मिलने लगे। एक साल बाद यानी कि 1999 में सिंगापुर में भी इसके कुछ मरीज मिले। इस वायरस पर रिसर्च हुआ और पता चला कि मलेशिया में एक Nipah नाम का एक गांव है, वहां पर इस वायरस से सबसे पहले एक मरीज की मौत हुई थी और यहीं से इस वायरस का नाम nipah virus नाम रखा गया था। इस वायरस का जो ट्रांसमिशन है वो बेसिकली वैसे तो एनिमल्स के थ्रू होता है जो कंटामिनेटेड फूड्स जो कंज्यूम करते हैं। सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल के अनुसार इसका जो ट्रांसमिशन होता है वो मुख्यतः जैसे कि अफ्रीकन रीजन में कच्चे जो खजूर होते हैं उन सारे फलों पर अगर जो चमगादड़ होते हैं, बैट्स होते हैं, उनके लार या जो पेशाब है उनके कण से अगर वो दूषित हो जाता है तो ये वायरस उनको इन्फेक्ट कर सकता है जो इस फलों को कंज्यूम करते हैं। Nipah virus के जो केसेस हैं वो बांग्लादेश और इंडिया में बीच बीच में रिपोर्ट किया जा रहा है। ये कॉमनली उन फैमिलीज को देखा जा रहा है जो ये जो बैट्स जहां पर रहते हैं और उनके जो फूड वगैरह जो कंज्यूम करते हैं उनमें तो देखा ही जा रहा है, साथ ही साथ इनको जो ट्रीट करने वाले जो हेल्थ केयर गिवर्स होते हैं, जो डॉक्टर्स होते हैं, नर्सेस होते हैं, उन पर भी ये इन्फेक्शन के बहुत ज्यादा खतरा मंडराता रहता है। ये जो virus है वो साउथ और साउथ ईस्ट एशिया में काफी समय से एक छोटे से क्षेत्र में है, एक प्रकार से वो एंडेमिक है और वो अपनी मौजूदगी बीच बीच में देता ही रहता है। अभी तक बांग्लादेश की बात करें तो वहां 2001 से लेकर अभी तक ऐसे 10 आउटब्रेक्स रिपोर्ट किया जा चुका है nipah virus के रिलेटेड। वेस्ट बंगाल जो कि बांग्लादेश का एक पड़ोसी राज्य है, वहां पर भी 2001 से लेकर 2007 तक बीच बीच में Nipah के आउटब्रेक रिपोर्ट किया गया था। और केरल में भी बहुत सारे केसेस आए हैं जिसमें मुख्यतः 2018 में सबसे ज्यादा इन्फेक्टेड लोग मिले हैं। इसके बाद केरल में 2019 से लेकर 2021 में जब कोरोना वायरस के केसेस चल रहे थे उस समय भी nipah virus के आइसोलेटेड केसेस रिपोर्ट किए गए थे। अब जहां पर कोरोना वायरस की जो मॉर्टेलिटी रेट है वो 1 से 3% है, वहीं Nipah की जो मॉर्टेलिटी रेट है वो 68% बताया जाता है। यानी कि अगर 100 लोगों को अगर इन्फेक्शन होता है तो कोरोना वायरस में कोई 1 से लेकर 3 लोगों की ही मृत्यु की चांसेस होती हैं, जबकि nipah virus के केसेस में ये लगभग 70 लोगों की मौत सुनिश्चित हो जाती है अगर कोई इससे इन्फेक्टेड होते हैं। और यही बात इसको बहुत ज्यादा खतरनाक virus बनाती है। अब जानते हैं कि nipah virus कितनी तेजी से स्प्रेड हो जाता है और यहाँ पर एक गुड न्यूज है, क्योंकि जो कोरोना वायरस है वो बहुत ज्यादा तेजी से फैलती है, लेकिन nipah virus का जो स्प्रेड है वो उतनी तेजी से नहीं हो पाती। लेकिन प्रॉब्लम यही है कि अगर ये किसी को भी इन्फेक्शन होता है तो उसके मृत्यु की चांसेस बहुत ज्यादा होती हैं। पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में जब 2001 में ये virus स्प्रेड हुआ था तो लगभग 66 लोग यानी 66 लोगों को ये इन्फेक्ट किया था, जिसमें से 45 लोगों की उसमें से मृत्यु हो गई थी। इससे पहले 2018 में केरल में जब ये nipah virus हुआ था तो 18 लोग इससे इन्फेक्ट पाए गए थे, जिसमें से लगभग 17 लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। इससे यही पता चलता है कि ये जो virus है वो फैलता तो बड़ा स्लो है, लेकिन अगर कोई इन्फेक्ट हो गया तो उसकी जान जाने की चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। लेकिन खुशी की बात यही है कि अभी तक nipah virus है वो काफी लोकलाइज्ड रहा और क्योंकि वो बहुत ज्यादा तेजी से नहीं फैलता है इसलिए उसको बहुत जल्दी उसको कंटेन कर लिया गया। अभी जो केरला में लेटेस्ट nipah virus के केसेस जो रिपोर्ट किए जा रहे हैं उसमें सबसे पहले 30 अगस्त को और दूसरा 11 सितंबर को डेथ रिपोर्ट किया गया। बाद में एक 9 वर्षीय बच्चे और उनके परिवार के एक सदस्य की भी मौत की पुष्टि की गई। केरल के हेल्थ मिनिस्टर वीना जॉर्ज ने कहा है कि 5 सैंपल को national institute of virology Pune में भेजा गया था, जिसमें 3 मृतक जो हैं उनके जो सैंपल्स को Nipah पॉजिटिव पाया गया था। इस वजह से केरल के जो स्कूल्स, कॉलेजेस और बैंक्स हैं उनको अभी टेम्पररी तौर पर बंद कर दिया गया है। केरला में अभी तक 7 कंटेनमेंट जोन बना दिया गया है जहां पर ये इन्फेक्टेड पर्सन्स मिले थे और वहां पर लॉकडाउन कर दिया गया है। मतलब कि कोरोना वायरस के बाद अब वहां पर के लोगों को एक नया लॉकडाउन देखने को मिल रहा है। अभी वहां पर के लोगों से अर्ज किया जा रहा है, रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि वो मास्क पहने और प्रिकॉशंस अच्छे से लें। किसी भी फ्रूट्स या वेजिटेबल्स को अच्छे से वॉश करके ही खाने कहा गया है और इन्फेक्टेड पीपल के कॉन्टेक्ट में कम से कम रहने को कहा गया है। होपफुली इस बार भी जल्द ही पहले की तरह केरल में इसके स्प्रेड को कंट्रोल कर लिया जाएगा। अगर ये Video का इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा तो इस Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसी प्रकार के अपडेट्स देखने के लिए। चैनल में जुड़ने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।